जिन्दगी की रेस में हम सभी शामिल हैं कुछ लोग गधे की तरह धीरे धीरे चलते हैं जबकि कुछ लोग घोडे की रफतार से आगे बढ़ते हैं फर्क क्या है? फर्क है आपकी सोच और आपके तरीके में आज हम जानेंगे की कैसे हम अपनी जिन्दगी को गधे जैसी सुस्ती से निकाल कर घोडे जैसी रफतार से आगे बढ़ा सकते हैं जब मैंने शुरुआत की थी तब मैं भी धीमे काम करता था हर चीज में समय लगाता था पर धीरे धीरे मुझे एहसास हुआ कि अगर मुझे अपनी मन्जिल जल्दी पानी है तो मुझे घोडे की तरह तेज भागना पड़ेगा जो लोग आज सफल है वे समय को अपना सबसे बड़ा हत्यार बनाते हैं वो केवल काम नहीं करते बलकि वो तेजी से सही दिशा में काम करते हैं कधा भारी बोजड होता है लेकिन धीमी चाल में फंसा रहता है दूसरी तरफ घोड़ा अपने वजन के साथ तेज दोड़ता है समय को मात देता है दोस्तों, रफ़तार ही वो फर्क है जो आपको सफलता और असफलता के बीच खड़ा करता है रफ़तार से चलने वाले लोग तेजी से सीखते है अपनी गलतियों से तुरंट उबढ़ते है और हर कदम पर नया मुकाम हासल करते है आप भी अपनी जिन्दगी में ये घोड़े जैसी रफ़तार हासल कर सकते है इसके लिए जरूरी है कि आप अपनी सोच को बदले नई तकनीकों को अपनाएं और अपनी क्षमताओं को नए स्थर तक पहुँचाएं लेकिन कई बार हम इस रफ़तार को नहीं पकड़ पाते हमारी आदतें, हमारा आलस्य और पुराने तरीके हमें गधे की तरह धीरे खिसकने पर मजबूर कर देते हैं क्या आप भी ऐसा महसूस करते हैं? क्या आपकी जिंदगी भी गधे की चाल जैसी भारी और धीमी लगती है? लेकिन आज से आप इस रफ़तार को बदल सकते हैं अपनी सोच में बदलाव लाएं खुद को समय का मास्टर बनाएं और जिंदगी को घोड़े वाली रफ़तार दें अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आप भी इस घोड़े वाली रफ़तार का हिस्सा बन सकें धन्यवाद